लेट्स इंप्रोव इंग्लिश इस विडियो को एंट तक जरूर देखें इससे आपके इंग्लिश इंप्रूव होगी मैं कुछ ऐसे सेंडेसे लोगा हिंदी में कुछ बाते जो जनरल यह ना लोग करते हैं ऐसे हिंदी में बोलते हैं और फिर जब इंग्लिश बनाने की बात आती है तो confused हो जाते हैं तो friends मैं आपको पताने वाला हूँ हम इसके लिए कह सकते हैं To hell with him To heck with him Hell या heck में से किसी भी word cup यूज़ कर सकते हैं To hell with him To heck with him भाड में जाया वो उसकी तो ऐसी की तैसी मैं उसे बिताता हूँ इस तरीके की बात को इंग्लिश में ऐसे कह सकते हैं जैसे कहना है तेरी माफी की ऐसी की तैसी जैसे कोई माफी माँग रहा है मैं कह रहा हूँ तेरी माफी की ऐसी की तैसी इसे कहेंगे To heck with your apology To hell with your apology वैसे ही जब हम यह कहना होता है न भाड में जाए यह जिम्मेदारी कोई आपको कोई जिम्मेदारी दे रहा है और आप कहरे हो अरे छोड़ो ना भाड में जाए जिम्मेदारी To hell with this responsibility To hell with this responsibility तो जो हम कहते हैं भाड में जाए यह जीज़ इसकी ऐसी की तैसी तो मतलब एक ही तरह का होता है तो इसलिए Englishman हम इस phrase का use करेंगे दोनों ही situations में To hell with something या फिर To hack with something इस तरीके से आप कह सकते हैं अब आप इस sentence को देखिए मैं तंग आ गया हूँ इन रोज रोज के जगडों से रोज रोज के जगडों से मैं तंग आ गया हूँ तंग आ गया हूँ मैं किसी चीज़ से इसके लिए हम fed up बोलते हैं I am fed up with these everyday fights, brawls, altercations आप जो जगडे होते हैं जगडों को आप fights बोल सकते हो brawls बोल सकते हो और altercations बोल सकते हो जो कहा सुनी होती रहती है जो बहस होती रहती है, जगडे होते हैं उसके लिए आप इनमें से किसी भी word का यूज कर सकते हैं या फिर आप corals भी बोल सकते हैं I am fed up with something यानि मैं किसी चीज़ से तंग आ गया हूँ So I am fed up with these everyday fights Everyday मतलब यह रोज की fights, brawls, altercations, quarrels अब आप इस sentence को देखिए बरात आने वाली है तो अकसर confusion होता है कि बरात को हम कैसे कह सकते है इसके लिए हम कह सकते है The wedding procession is about to arrive The wedding procession यानि procession बोल सकते हैं बरात को और हमें इसमें साथ में wedding बोलने की क्या जरूरत है क्योंकि profession का क्योंकि procession का वैसे मतलब होता है बहुत सारे लोग वा group कहीं पर जा रहा है तो उस group को हम कहते हैं procession है और वो wedding procession हो सकता है वैसे funeral procession भी होता है funeral जो अंतिम संस्कार होता है उसे funeral कहते है So funeral procession यहाँ पे wedding procession So the wedding procession is about to arrive बरात देखने के लिए लोग छटों पर खड़े हैं People are standing on the roofs to see the wedding procession People are standing on the roofs to see the wedding procession अब जब बरात की बात हो रही है तो कुछ इस तरह की बात भी कही जाती है मुहरत का समय निकला जा रहा है तो कहने का मतलब उता शुब घड़ी निकले जा रही है English में कह सकते है The auspicious time is passing The auspicious time is passing जो auspicious time है शुब घड़ी है शुब समय है वो पास हो रहा है वो जाता जा रहा है मैं उसको सही सलामत घर ले आऊँगा कह सकते है I will bring him home safe and sound Safe and sound आप बोलेंगे जब आप कहना चाते हैं सही सलामत जैसे इस sentence में मैं सही सलामत यहां पहुँच गया हूँ सही सलामत I have got here safe and sound I am safe and sound यानि मैं सही सलामत हूँ Friends आपको याद होगा कि मैंने एक वीडियो में बताया था कि Get का मतलब पहुचना भी होता है तो उसी वे में I have got here मैं यहां पहुँच गया हूँ I have arrived here safe and sound मैं safe and sound हूँ आप उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया थे Get के अलग-अलग uses उस वीडियो का लिंक आपको यहीं पर मिल जाएगा वो अपने प्यार का दिखावा करता है दिखाता रहता सबको कि बड़ा प्यार करता हूँ He shows off his love He shows off his love किसी चीज़ का दिखावा करना यानि pretend करना शो off करना वो अपने नए फोन पर इत्रा रहा है जब मैं इस तरह की बात कहनी है कि बड़ा घमन दिखा रहा है नया फोन उस पर इत्रा रहा है इसके लिए भी हम show off कह सकते है He is showing off his new phone या फिर दूसरा बड़ होता है flaunt flaunt करने का मतलब होता है किसी चीज़ पर इत्रा ना किसी को बड़े घमन के साथ दिखाना की देखो मेरे पास ये है He is flaunting his new phone या फिर He is showing off his new phone तुम अपने पापा के पैसो पर आश करते हो खुद तो कमाते नहीं English में कह सकते है You live off your father and make merry Live off a phrasal verb है जिसका मतलब होता है किसी के उपर आशरित रहना dependent रहना कि वो ही आपको पैसे देगा वो ही खाना पीने का जुगाड़ करेगा और फिर आप जियोगे यानि You live off your father अपने father के उपर आप जीते हो father पे dependent हो जब हम food की बात कर रहे होते है कि मैं तो भई आजकल यही खा रहा हूं इसी में काम चल रहा है आजकल मैं बस पानी और दूद के सारे रह रहा हूं यानि और कुछ मुझे मिलनी रहा खाने के लिए पीने के लिए पानी और दूद पीता हूँ बस पेट भरता हूँ तो इस तरीके से भी आप living off का यूज़ कर सकते हैं फ्रेंज किसी भी फ्रेज या किसी भी वर्ट को अगर आप याद रखना चाहते हैं उसे सीखना चाहते हैं तो उससे कुछ sentence जरूर बनाने हैं क्योंकि जब आप नहीं बनाएंगे तो आपको वह चीज़े याद नहीं रहेंगी और correct time पे बोलने का time पे जब आपको जरूरत पढ़ेगी किसी चीज़ की वो फिर आएगी नहीं माइंड में click नहीं करेगी तो वो माइंड में click करें इसके लिए आपको ये करना बहुत जरूरी है कि किसी भी phrase को आप सीखो किसी भी जब भी मैं किसी word को introduce करता हूँ तो आपकी जिम्मेदारी होती है ये अपने ही प्रती कि आपको कुछ sentence से बनाने है जिससे practice हो सके और यूज करने की कोशिश करनी है जब आप यूज नहीं करेंगे तो आप उसे भूल जाएंगे बड़ी natural सी बात है It's human tendency We tend to forget things very easily But if we keep using something, if we keep using some phrase or anything We remember it That thing just remains in our mind I hope you understand Friends, that's it for this video I hope you have liked this video If you want to keep improving your English just like this Make sure to subscribe to this channel if you haven't already We'll talk in the next video lesson Till then take care and bye